नमस्कार दोस्तों, Technology Nowadays में आपका एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो वीडियो के निचे आपको रेड कलर का सस्क्राइब को बटन दिख रहा होगा आप उस पर क्लिक करके हमारे चैनल को सस्क्राइब कर सकते है दोस्तों आप सभी लोगों ने रेडियोलेशन के बारे में तो सुना ही होगा आपके फोन का रेडियोलेशन, आपके टीवी स्क्रीन का रेडियोलेशन, आपके कम्प्योटर का रेडियोलेशन और यहां तक कि आपकी आखों का resolution आखिर यह resolution होता क्या है तो दोस्तो यह resolution एक mathematical calculation होती है pixels के multiplication की आप जब फोन लेने जाते हो तो आपने फोन के box पर लिखा देखा होगा resolution 720 x 576 या फिर 1280 x 720 तो यह होता क्या है दोस्तो आपके phone की computer की या TV की screen पिक्सल में बटी होती है या सरल भासा में कहें तो तुकडो में बटी होती है दोस्तो अगर screen के horizontal pixels को vertical pixels के साथ multiply करें तो एक number आएगा आपकी screen में उतने pixels होंगे या यू कहें कि आपकी screen उतने तुकडो में बटी होगी यह तो 1280 x 277 number है या आपकी screen के horizontal और vertical pixels को multiply कर रखा है इनको multiply करके जो भी number आएगा आपकी screen में total उतने pixels होंगे अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जितने जादा pixels होंगे या आपकी screen जितने जादा तुकडो में बटी होगी वो उतनी ही जादा बहतर होगी अब आप लोग सोच रहे होंगे यह तो screen का resolution हो गया हमारी आखों का इससे क्या लेना देना तो दोस्तों हमारी जो आखे होती है उसके अंदर भी एक screen होती है जिसे हम retina कहते हैं हम जो कुछ भी अपनी आखों से देखते हैं वो उस screen पर project होता है और वहां से neurons की थुरू हमारे दिमाग को signal भेजे जाते हैं और हम जो देख रहे होते हैं हमारा दिमाग उसकी एक picture बना लेता है यह काम इतना fast होता है कि एक second में ही हमारा दिमाग ना जाने कितनी pictures बना लेता है दोस्तों सायद आपको पता होगा कि camera का जो invention हुआ वो हमारी आखों से ही inspire होकर हुआ था जैसे हमारी आखों में iris के पीछे एक lens होता है वैसे ही camera में भी एक lens होता है और जैसे आखों के lens के पीछे retina होता है वैसे ही camera के lens के पीछे एक sensor होता है जो कि camera द्वारा देखी गई image को capture करता है तो मतलब हमारी आखे और camera same same है तो फिर क्यों जो लोग देख नहीं सकते उनकी आखों में क्यों ना camera लगा दिये जाए ताकि वो भी देख सके तो दोस्तो ऐसा फिलाल possible नहीं है क्योंकि retina द्वारा जो signal भीजे जाते हैं दिमाग को वो signal फिलाल camera के sensor द्वारा नहीं बेजे जा सकते लेकिन इस पर research चल रहे हैं कि ऐसे signal camera का sensor भी बेज सके जो कि हमारा दिमाग समझ सके तो दोस्तो ये तो ही camera और आखों के same होने की बात अब हम topic पर आते हैं कि हमारी आखों का resolution क्या है दोस्तो अगर हमारे सामने कोई इंसान खड़ा है और हम उसे एक second के लिए देखते हैं तो हमारे retina पे उस time जो image बनेगी उसका resolution बहुती जादा कम होगा और वो इसलिए होगा क्योंकि हमारा दिमाग जो चीजे रोज देखता है उन में से कई चीज वो ignore कर देता है मतलब जब हम किसी को एक second के लिए देखेंगे तो हमारा दिमाग उसकी आख, नाख, कान, मुझ को ignore कर देगा क्योंकि वो उन्हें रोज देखता है लेकिन अगर हम उस इंसान को थोड़े देर गौर से देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि उसकी नाख पर एक तिल भी है जो कि हमें पहले नहीं दिखा था क्योंकि हमने सिर्फ एक second के लिए उससे देखा था और हमारी आख ने उसकी नाख को ignore कर दिया था तो दोस्तो इससे ये पता चलता है कि हमारी आखों का जो resolution है वो fluctuate होता रहता है मतलब अगर हम किसी चीज को ध्यान से देखेंगे तो उसका जो resolution हमारी आखों पर बनेगा वो ज़्यादा होगा दोस्तो हमारी जो आखे होती है वो DSLR कैमरा की तरह होती है यह यूँ कहें कि DSLR कैमरा हमारी आखों से inspire होकर बने है जब अब DSLR जे कोई photo click करते है तो उसमें subject पर focus होता है बाकी का background, field of vision में होने के बाद भी blur हो जाता है वैसे ही हमारी आखों का resolution काम करता है हमारी field of vision में बहुत सी चीज़े होती है पर हमारी आखे जहां focus होती है वो जहींच हमें clear दिखाई देती है दोस्तो Clark Vision Company ने research करके पता लगाया है कि हमारी आखों का जो approximate resolution होता है वो 576 megapixel के बराबर होता है दोस्तो 576 megapixel आज तक ऐसा कोई camera नहीं बनाए जो 576 megapixel की image ले सके तो मतलब हमारी आखों का जो resolution होता है वो काफी ज़्यादा होता है अच्छे से अच्छे camera से लेकिन दोस्तो इन future अगर कोई ऐसा camera बन जाता है जो कि 576 megapixel की image ले सकता है तो हमारी आखे पहचान नहीं पाएंगी कि वो picture है या वो चीज सच में हमारे सामने है तो दोस्तों I hope आपको समझ आ गया होगा कि resolution क्या होता है और हमारी आखों का resolution क्या है ऐसे और भी वीडियो आपको हमारी चैनल पर देखने को मिल जाते हैं तो अगर आपने भी तक हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिए